जीतेंगे हम ये याद करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो। किस्मत रूठे हिम्मत ना टूटे, किस्मत रूठे हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना इरादा करो। मैं एच एम शर्मा आप सभी को नमस्ते, गुड आफ्टरनून, राम राम, केम छो। Rajasthan Police में सीईटी का कट ऑफ कितना रहने वाला है, कितना Safe Score है, इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। अगर आपने Rajasthan Police में फॉर्म भरा है तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि Rajasthan Police में फिजिकल के लिए तिरपन से पचपन हजार तक जो है वो कैंडिडेट बुलाने वाले हैं। अब ऐसे में आप लोगों का Safe Score कितना रहेगा, फिजिकल की तैयारी कितने नंबर वालों को करनी चाहिए और आपका रिटर्न कब होने वाला है, इन सारे सवालों के जवाब आज के वीडियो में हम देने वाले हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप मुझसे नहीं जुड़े हैं, सबसे पहले जुड़ जाएं, लाइक की आंधी कर दो, सब्सक्राइब की सुनामी कर दो और शेयर का तो तूफानी आवा दो। दरअसल Rajasthan Police में आप सभी लोगों के सामने ये सवाल उठता है कि हमारा Safe Score क्या होने वाला है और हम फिजिकल की तैयारी करें या ना करें, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो इसी सवाल का जवाब मैं आपको देने वाली हूँ। दरअसल आपके जो Rajasthan Police के फिजिकल हैं वो एक अक्टूबर से लेकर दस अक्टूबर तक स्टार्ट हो ही जाएंगे, ठीक है। अक्टूबर पूरा आपका फिजिकल का रहेगा, यानी अक्टूबर में आपका फिजिकल हो जाएगा। अब आपके पेपर की बात आती है, आपका पेपर कब होगा? तो सब कुछ ठीक रहा तो नवंबर में आपका पेपर हो जाएगा। नवंबर आप मान के चलो। जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि पहले हम फिजिकल की तैयारी करें फिर उसके बाद क्या करते हैं, पेपर की तैयारी करेंगे, तो ये आपकी सबसे बड़ी भूल और गलती है, क्योंकि नवंबर में आपके पेपर हो जाएंगे, ना आपके पास फिजिकल का टाइम है, ना आपके पास राइट पेपर का टाइम है। ऐसे में आपको क्या करना है, अभी से ही सिर्फ एक टाइम जो है वो फिजिकल की तैयारी करो और सात से आठ घंटे जमकर बैठ जाओ और तैयारी जरूर करना, क्योंकि देखो वैसे भी इस बार तो नौकरी श्योर है, क्योंकि सीईटी में इस बार क्या है कि परसेंटेज भी कम है, बच्चे भी कम है, अभी इतना ज़्यादा ग्रूमिंग नहीं है, लेकिन आने वाली सीईटी में परसेंटेज उससे भी ज़्यादा हाई होंगे। ऐसे में अभी अगर आपने पेपर की तैयारी कर ली तो आपका सिलेक्शन तो हो ही जाएगा। इसीलिए पेपर की तैयारी अपने जमकर करनी है, सात से आठ घंटे अभी से देना है, क्योंकि आपके पास बहुत कम समय बचा है और अगर अच्छे से तैयारी कर लोगे तो डायरेक्ट आपको दिसंबर में जो है वो क्या होगा, आपको ज्वाइनिंग हो ही जाएगा, आपका कंफर्मेशन आ ही जाएगा। इसीलिए आप लोगों को सब कुछ ठीक रहा तो दिसंबर में ज्वाइनिंग पूरी तरीके से मिल जाएगी। इसीलिए ना फिजिकल के लिए टाइम है ना पेपर के लिए टाइम है, तो आपको दोनों के बीच में बैलेंस बनाकर चलना है और दोनों का तालमेल लेकर ही आपको क्या करना है, तैयारी करनी है। इसके अलावा देखो फिजिकल तो आपका कब हो जाएगा, अक्टूबर में, है ना। उसके बाद आपकी कट ऑफ क्या रहेगी इस पर अभी हम चर्चा कर लेंगे। पेपर की डेट नवंबर में होगा, इतना है, अभी तक डेट को लेकर कुछ भी कंफर्म नहीं है, ये आप ध्यान में रखना। लेकिन दिसंबर में आपको ज्वाइनिंग मिल ही जाएगी। अब बात करते हैं कट ऑफ की। तो देखिएगा सबसे पहले तो पोस्ट कितनी है, पैंतीस सौ अठहत्तर पोस्ट है। इस पोस्ट पर आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, कितने बच्चे हैं तो आपको पहले ही पता है, लेकिन आप मान के चले कि आपके जो है वो तीन लाख तो फॉर्म हो ही चुके हैं। अब ऐसे में क्या Safe Score रहेगा इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। नंबर भी मैं आपको बता दूंगी कि कितने नंबर वाले सेफ हैं और आपका स्कोर क्या रहने वाला है। तो देखो सबसे पहले हम जनरल की बात करते हैं। जनरल में क्या है, अगर आपके अस्सी क्वेश्चन सही है, है ना, तो अस्सी का डबल कितना हुआ, एक सौ साठ नंबर। एक सौ साठ नंबर वाले जो हैं सेफ हैं और अपने फिजिकल की तैयारी करें। तो अब सवाल ये उठता है एक सौ पचास वाले नहीं करें, वो भी करें, क्योंकि ये जो आपकी कट ऑफ है ये ओवरऑल कट ऑफ है, मैं जिले वाइज नहीं बता रही हूँ। अब ऐसा भी हो सकता है कि किसी जिले की कट ऑफ कम हो, एक सौ पचास वाले का भी सिलेक्शन हो जाए। तो ऐसे में आप ये सोचो कि मैम ने तो सिर्फ एक सौ साठ वाले को ही फिजिकल की तैयारी के लिए बोला था, ऐसा नहीं है। एक सौ पचास वाले को भी तैयारी करनी है, एक सौ साठ वाले को भी करनी है, क्योंकि जिलेवार जब कट ऑफ जाएगी तो हो सकता है कि एक सौ पचास या उससे थोड़ा सा कम वाले का भी सिलेक्शन हो जाए और वो भी फिजिकल के लिए एलिजिबल हो जाए। तो आप लोग ध्यान रखना, एक सौ पचास वाले भी अच्छे से फिजिकल की जमकर तैयारी करना। उसके बाद हम बात करेंगे ओ बी सी वाले। तो देखो ओ बी सी वालों में क्या है कि अगर आपके बहत्तर या तिहत्तर है ना, बहत्तर या तिहत्तर क्वेश्चन सही है तो आप क्या करें, आराम से तैयारी करें। जैसे तीन दूनी छः, आठ दूनी चौदह, यानी एक सौ पैंतालीस एक सौ छियालीस अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो बिल्कुल आप जो है वो जमकर तैयारी करो, आपको जो है पंद्रह गुना में शामिल होने का मौका मिल ही जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं है। एक सौ चालीस वाला भी तैयारी करें, क्योंकि जिलेवार कट ऑफ आएगी, हो सकता है कि वहां पर कट ऑफ एक सौ चालीस ही जाए। उससे पहले हम फीमेल की बात कर लेते हैं कि भाई फीमेल के नंबर क्या रहने वाले हैं। तो देखो फीमेल को तो घबराने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर आपके चालीस परसेंट भी हो रहे हैं तब भी आपको पंद्रह गुना में शामिल करेंगे।
तो आप लोग तो अभी से ही फिजिकल की तैयारी करो, पेपर की तैयारी बहुत ज़्यादा करना, टाइम ज़्यादा नहीं मिलेगा, इसीलिए आप लोग अभी से तैयारी करें। चालीस परसेंट वाले भी सेलेक्ट हो जाएंगे। मैं फीमेल की बात कर रही हूँ तो उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं एस सी और एस टी की। तो देखो एस सी और एस टी में अगर आपके और एम बी सी में अड़सठ क्वेश्चन सही है तो आप लोग जो है वो एक सौ अड़तीस से लेकर एक सौ चालीस नंबर तक अगर आपके बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन फाइनल है। इसके अलावा अगर आपके एस सी और एस टी में है तो एस सी और एस टी में आप लोगों के जो है वो एक सौ छब्बीस से लेकर एक सौ तीस मार्क्स भी हो रहे हैं, तब भी आपका सिलेक्शन यानी पंद्रह गुना में आप शामिल आराम से हो सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ऐसे में आप सभी को तैयारी अच्छी करनी चाहिए, क्योंकि देखिएगा वैसे तो आप लोगों को पता है कि हमें लगातार मैसेज आ रहे हैं कि मेरे दो सौ दस हैं, मेरे दो सौ पच्चीस मार्क्स हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। जब पेपर हुआ था तो सभी के दो सौ के अंदर अंदर मार्क्स थे, तो ऐसे घबराने की बात नहीं है। ओवरऑल जो एवरेज बैठने वाला है वो एक सौ पचास से लेकर एक सौ नब्बे के बीच में ही बैठेगा, तो आप ये ध्यान में रखना और आप आराम से अपनी तैयारी करना, कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप सभी का सिलेक्शन आराम से होगा और आप लोग जो है पंद्रह गुना में ज़रूर शामिल होंगे। अगर आपके और भी कई सारे सवाल हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।